एक बार भगवान बुद्ध जेत्वन विहार में रह रहे थे, विक्षु चक्षुपाल भगवान से मिलने के लिए आये थे। उनके आगमन के साथ उनकी दिन चर्या, व्यवहार और गुनों की चर्चा भी हुई। विक्षु चक्षुपाल अंदे थे। एक दिन विहार के कुछ विक्षुओं ने कुछ मरे हुए कीरों को चक्षुपाल की कुटी के बाहर पाया और उन्होंने चक्षुपाल की निंदा करनी शुरू कर दी, कि उन्होंने इन जीवित प्राणियों की हत्या की. भगवान बुध्ध ने निंदा कर रहे उन विक्षुओं को बुलाया और पूचा कि क्या तुमने विक्षु को कीरे मारते हुए देखा है। उन्होंने उत्तर दिया नहीं. इस पर भगवान बुद्ध ने उन साधकों से कहा कि, जैसे तुमने उन्हें कीरों को मारते हुए नहीं देखा, वैसे ही चक्षपाल ने भी उन्हें मरते हुए नहीं देखा और उन्होंने कीरों को जान बूज कर नहीं मारा है, इसलिए उनकी भर्टसना करना उचित नहीं है विक्षियों ने इसके बाद पूछा कि चक्षपाल अंधे क्यों हैं उन्होंने इस जन्द में अत्वा पिछले जन्द में क्या पाप किये भगवान गुद्ध ने चक्षपाल के बारे में कहा कि वे पूर्व जन्द में एक चिकितसक थे एक अंधी स्त्री ने उनसे वादा किया था कि यदि वे उसकी आँखें ठीक कर देंगे तो वह और उसका परिवार उनके दास बन जाएंगे स्त्री की आँखें ठीक हो गई पर उसने दासी बनने के भय से यह मानने से इंकार कर दिया चिकितसक को तो पता था कि उस स्त्री की आँखे ठीक हो गई है वह जूट बोल रही है उसे सबक सिखाने के लिए या बदला लेने के लिए चक्षपाल ने दूसरी दवा दी उस दवा से महिला फिर अंधी हो गई वह कितना ही रोई पीटी लेकिन चक्षपाल जरा भी नहीं पसीजा इस पाप के फलस्वरू पगले जन में चिकितसक को अंधा बनना पड़ा